हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class 6 सब्जेक्ट मैथ्स की वर्कशीट 24 करेंगे। डेट है इसकी 27 सितंबर 2021 और इसमें हम प्रैक्टिकल ज्योमेट्री के बारे में पढ़ेंगे। इस वर्कशीट को शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल Mindboostingclasses को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। सो इंट्रोडक्शन है, dear students, I am sure you have seen a geometry box. आपने ज्योमेट्री बॉक्स सुना भी होगा और देखा भी होगा। Let's learn about the geometry box tools and how to use them. तो ज्योमेट्री बॉक्स के अंदर जितने भी टूल्स होते हैं उनके बारे में आज हम पढ़ेंगे और जानेंगे कि उनका कैसे प्रयोग किया जाता है, उनके नाम क्या होते हैं। तो स्केल, जिसे हम रूलर कहते हैं, इस तरीके से स्केल दिखता है। स्केल ऐसे होता है, एक तरफ जो है सेंटीमीटर में दे रखा होता है साइंस और एक तरफ इंचेस में आपको दे रखे होते हैं साइंस, ठीक है। We use ruler to draw line segment and measure its length. हम किसी लाइन को नापने के लिए स्केल का यूज़ करते हैं, रूलर का यूज़ करते हैं, या फिर लाइन बनाने के लिए भी स्केलर का यूज़ करते हैं। और there are sign in centimetre on one side of the ruler and inches on the other side. ये मैंने आपको बता ही दिया। सेंटीमीटर के जो साइन होते हैं वो स्केल के एक साइड बने होते हैं और इंचेस के साइन दूसरी साइड बने होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो टूल है वो है कंपास। कंपास भी आपने देखा होगा, इस तरीके से कंपास होता है। एक साइड में तो, अ, एक तरीके से, अ, नॉक टाइप की होती है, सुई टाइप की होती है। एक साइड में हम लोग पेंसिल को जो है फंसाते हैं। The compass has two and, दो एंड होती हैं उसकी, वन पॉइंटेड एंड, एक तो ऐसे पॉइंटेड एंड होता है, and on the other end a pencil is placed in it, और दूसरे एंड में हम पेंसिल्स को र-, र-, जो है फंसाते हैं। The compass is use to draw arcs and circle. Arc बनाने के लिए और सर्कल बनाने के लिए हम लोग कंपास का यूज़ करते हैं और सर्कल इससे एकदम अच्छी तरीके से बन जाता है। अब आता है डिवाइडर। ज्योमेट्री बॉक्स में एक और टूल होता है इस तरीके का, जिसको डिवाइडर कहा जाता है। जैसे कंपास में एक तरफ पॉइंटेड एंड होता है, इसमें दोनों तरफ ही पॉइंटेड एंड होते हैं, ठीक है। Divider, the divider has two pointed end, it is use to compare length. किसी भी लेंथ को नापने के लिए जो है डिवाइडर का यूज़ किया जाता है। सेट स्क्वायर्स, सेट स्क्वायर्स भी आपने देखे होंगे, इस टाइप के जो है स्केल्स को हम सेट स्क्वायर बोलते हैं। जैसे आपने ये वाले जो देखे होंगे, ठीक है, ये होते हैं सेट स्क्वायर। ये टू ट्रायंगुलर डिवाइसेस होती हैं, ट्रायंगल डिवाइसेस हैं, ट्रायंगल की शेप इस तरीके से होती है और इन्हीं शेप से जो है सेट स्क्वायर्स बने हैं। तो ट्रायंगुलर डिवाइसेस हैं और use to draw perpendicular line and parallel line. अगर हम ऐसी सीधी पैरेलल लाइन बना रहे हैं तो उसके लिए भी सेट स्क्वायर काम आते हैं, और अगर आप परपेंडिकुलर लाइन बना रहे हैं, यानी इस तरीके से जो एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हो, काट रही हो, अगर ऐसी लाइन बना रहे हैं तब भी जो है सेट स्क्वायर आपके काम आते हैं। उसके बाद है प्रोट्रैक्टर। प्रोट्रैक्टर आपने देखा होगा इस तरीके से होता है, इसमें जो है डिग्री लिखी होती हैं 0 से लेकर 180 तक और बीच में 90 होता है।
ठीक है, आप लोगों के पास होगा प्रोट्रैक्टर। इसका क्या काम आता है? इसका काम होता है semi circular device on which, semi circular device होता है, सेमी सर्कुलर मतलब आधा सर्कल, ठीक है। और इसमें ज़ीरो से लेकर 180 तक जो है डिग्री मार्क की जाती हैं। It is use to measure and draw angles. ये जो है मेजर और ड्रॉ करने के काम आता है एंगल्स को। एंगल्स क्या होते हैं? इस तरीके से जो है हमारे एंगल्स होते हैं। कोई 90 डिग्री का होता है तो कोई सीधी लाइन 180 डिग्री की होती है। तो इस तरीके से कई डिग्री के जो हैं इस प्रकार से एंगल बनाए जाते हैं, ठीक है। ये हो गया और ये हो गया, ये सारे हमारे एंगल्स होते हैं। एंगल बनाने के लिए आपका जो है प्रोट्रैक्टर काम आता है, ठीक है। और हमने ये सब पढ़ लिया। और रूलर देखिए, रूलर भी कई सेंटीमीटर के होते हैं, 15 सेंटीमीटर का रूलर, बड़ा वाला रूलर भी होता है। तो इस तरीके से ये सारे जो हैं आपके डिवाइसेस हैं, आपके टूल्स हैं। उसके बाद let's do, यहाँ ये जो वाला, ये वाला जो पार्ट है ये आप अपनी कॉपी में करेंगे, ये आपका क्वेश्चन आंसर वाला पार्ट है। इसमें आपको क्या करना है, let's find together how many geometrical tools and shape had be has been used in this figure. ये जो आपको फिगर दिखा रखा है, इस फिगर में कितनी शेप्स और कितनी टूल्स यूज़ किए गए हैं। जैसे देखो यहाँ कंपास रखा है, यहाँ प्रोट्रैक्टर रखा है, यहाँ स्केल रखा है, यहाँ जो है सेट स्क्वायर रखे हैं। और शेप्स की बात करें तो यहाँ सर्कल का शेप है, यहाँ पर जो है रेक्टेंगल का शेप है, ठीक है, यहाँ पर भी रेक्टेंगल का शेप है, यहाँ ट्रायंगल का शेप बन रहा है। तो इस तरीके से आपको बताना है। तो ज्योमेट्रिकल टूल्स की अगर हम बात करें तो उस फिगर में आपको रूलर, सेट स्क्वायर, प्रोट्रैक्टर और डिवाइडर देखने को मिल जाएंगे। और शेप्स की बात करें तो आप अगर ये वाला जो है इस वाली आकृति में देखेंगे तो आपको कौन-कौन से शेप्स दिख रहे हैं, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, क्वाड्रिलेटरल्स और सर्कल, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप लोग इसका आंसर करेंगे। सो वर्कशीट आज की यही फिनिश होती है। आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।